कैसे हो बाल दोस्तों आप सब आज हम स्टांड़ फर्स सब्जेक गुजराती में अब तक जो भी सिखे है उसका रिविजन करेंगे तो आपको क्या करना है आपकी नोट बुक निकालनी है आपकी डबल लाइंग की नोट में इस तरह से आपको हेडिंग देना है रिविजन और अब हम लिखेंगे क्वेशन बर फिल इन दा मिसिंग लेटर्स हमें क्या करना है अस से लेके अह तक और कर से लेके म तक यह सारे जो मिसिंग लेटर है वो आपको इन कंप्लिट दिये है जो आपको कंप्लिट करने है अब सबसे पहला यहाँ पे आपको लिखना है आ यह आपको खुद ही लिखना है पैरन्स आप हेल्प कर सकते हैं आपके बचे को यहाँ पे लिखना है आ ब्लेंग, ब्लेंग, ब्लेंग और ब्लेंग और बाद में लाश्ट में दिया है रूप अब आग के बाद क्या आता है? इ आग गाडिनो आ इ इरनो इ ये है आपको उपर जाने देना है लाइन के बाहर इरनो इ आपको डिफरेंट साफ दिखाए देरा है ये है वो छोटा है इसको लेके नीचे तक ले जाना है आग गाडिनो आ इ इरनो इ इसनो इ उ उत्रणो उ उननो उ रू रू रूशी नो रू देखे ये फर्स्ट अमारी कंप्लिट हो गई लाइन अब है रू रू के बाद क्या आएगा रू रूशी नो रू अने एक मात्रा ए अने बे मात्रा अई अने कानो एक मात्रा अउ अने कानो बे मात्रा अउ अने मात्रे मिंडू अम इतना लिख लेने के बाद अब हम देखते हैं उसके नीचे की थर्ड लाइन यहांको अपनी नोट बूंगे पूरा रिविजन लिखना है टो टो के बाद क्या आएगा टो टो टपाली नो टो टो ठळियानो टो डो डबबानो डो डो ढगलानो डो अनो फेणनो अनो तो तलवानो टो जो चकली नो जो जो के बाद आएगा छो छो छत्री नो छो जो जमरुखनो जो जो जबलानो जो टो टो पाली नो टो ठो ठळियानो ठो अभे नीचे की लाइन न से स्टार्ट करनी है और मता कंपीट करनी है न नगारानो न प पतंगनो प फो फटाकड़ानो फो ब बक्रीनो ब प प भमडानो ब म मरचानो म क क के बाद क्या आएगा ख ख खलनो ख ग गर्णपतिनो ग गगर नो गग, च चकली नच, च छत्री नच, और अबे लाश लाइन, अण फेन नो अण, त तलवार नो त, थ थड़ नो थ, दड़ रानो, दड़, ध जानो, द़, न गारानो, नच, देखे, ये गग और द में आपको डिफरेंस मालूँ हो रहा होगा, ग है वो लाइन के अंदर ही रहेगा जबकि द है वो लाइन के बार आपको इस तरह से क्रोस लाइन बनानी है यह आपको एक्जाम में त्यान देना है देखिए यह question number one आपको इस तरह से पूरा अपनी notebook में लिखना है अब आम आते है question number second पे जो है right, after, before and between letters यानि कि आपको after letters और before letters और between letters गुपेट करने है तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या बनाना है one, two, three और four line बनानी है और इस तरह से तिन box बनाना है वहाँ पे लिखना है after letters, before letters, between letters अब यहाँ पे first लिखा है हम सबसे पहले after letters देखते है थो तो थो के बाद क्या आएगा द, अब यह है द, तो आपको क्या लिखना है न, यह है ब, तो आपको लिखना है ब, चो तो लिखना है जो, फो तो ब, अब है स्वत, अ तो आएगा आ, जो तो आएगा जो दिखिए after letters आपको यहाँ पे complete करना है अब हम देखते है before letters हमें क्या दिया है ड, तो हम लिखेंगे ड, before letter ड, ड, यहाँ पे है ड, तो ड के आगे क्या हैगा थो अब है म, तो हम लिखेंगे भ और म, अब है रू, तो रू से आगे, पहले आएगा उ, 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 न, उ, अब यहाँ पे दिया है उ, तो हमें लिखना है उ, उ, उत्रणो, उ, अब है अण, फेंड नो अण, तो ड, ढग लानो ड, और लास्ट में यहाँ पे दिया है न, तो हमें लिखना है द, सोरी यहाँ पे आएगा अने कानो एक मात्रा ओ, और लास्ट में है अव, अब है अव, तो हम क्या लिखेंगे अम, तो तो के पाद आएगा न, तो न, प, छ, च, चत्री नो छ, ज, ज, उ, रुखनो ज, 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 बलानो ज, तो, तो ड, प, तो आएगा फ, प, फ, ब, और लास्ट में क, ख, ग, यह क्वेश्चन आपको इस तरह से कंप्लीट करना है, अब नेक्स्ट पेश, विश्चन नमबर 3, राइट नमबर्स, वन, टू, फिफ्टी, एक थी पचास, ज, आपड़े सिखी गया, एक, और लास्ट में दिया है दस, अब ग्यार, वीस, तो इस तरह से एक थी पचास, लिखते हैं हम, बे, त्रोन, शार, पांच, छो, साथ, आट, नम, अनिये दस, बे ग्रार, अग्यार, बार, तेर, चोद, पंदर, सोड, सतर, अढ़ार, उग्यार, वीस, एकवीस, बादीस, त्रेवीस, चोवीस, पचीस, चोवीस, सत्तावीस, अठावीस, ओगन तरीस, तरीस, एक तरीस, बाद तरीस, तेर तरीस, चोड़ीस, पार तरीस, 34, 36, 37, 38, 39, 44, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 44, 48, 49, 50, ने पच्चास तो हमने कहां तक नमबर सीखे? 31, 50, अब इसमें कुछ भी हार्ड नहीं है देखे, सब के आगे सिफ यहां पे 1, 1 लगाया है आपको 1 से लेके 10 यानिकि 1, 10 नमबर आ जाए तो आपको यह पूरा क्वेश्चन है, वो जल्दी से आ जाएगा तो क्वेश्चन नमबर आज हमने रिविजन में सिखे 1 से लेके 3 तक जो आपको अपनी नोटबुक में लिखना है और साथ में यह लन भी करने हैं क्वेश्चन नहीं नहीं क्वेश्चन है